कर्म भोग, एक बार की बात है, जंगल में भगवान महावीर को अकेले तत्व चिंतन में लीन पाकर एक दुष्ट व्यक्ति, उन्हें तक्लीख देने लगा, लेकिन महावीर शांत रहे, इससे उसकी हरकतें बढ़ती गई, महावीर ने न तो गुस्ता किया और नहीं उस व्य व्यक्ति को रोपने की कोशिश की, वह तु दीव मात्र के प्रती ब्रेम एवं करुना से पगे हुए, थे, उनका मूल मंत्र ही यह था, प्रेम करो, प्रेम में ही परम तक्वच छिपा हुआ है, वह सबसे कहा करते थे, यदि कोई तुम्हारा अहित करे तो भी उससे प्रेम करो, वह दुष्ट व्यक्ति भी उनके इन ही उपदेशों के चलते, उन्हें तक्लीफ दे रहा था, वह देखना चाहता था कि कर्ष्ट देने वाले व्यक्ति से वे कैसे और कब तक प्रेम कर सकते हैं, सो, महावीर उसकी हरकतों से अप्रभावित बैठे रहे, दुष्ट न रही तकलीफ का अंदाजा लगाया जा सकता था, दुष्ट ने देखा कि महावीर की आँखों से आंसु निकलने लगे, यह देख वह बोला, मैंने, तुम्हें बहुत कश्ट यह हैं, तुम्हें पीरा हो रही है, पर तुमने मुझे रोका क्यों नहीं, महावीर बोले, पीर मेरे तन को नहीं, मन को हो रही है, दुष्ट व्यक्ती ने कहा, लेकिन घायल तो तुम्हारा तन हुआ है, महावीर ने कहा, तन के विशय में मुझे नहीं मालू, तुम्हें जो अच्छा लगे वही करो, परन्तु तुम्हें जो कर, यह हैं, उसके लिए तुम्हें कितना कश्ट भोगना पड़ेगा, यही सोच कर मैं दुखी हो रहा हूं, मेरी चिंता मेरा, तन है, बलकि तुम्हें मिलने वाला कश्ट है, मैं उसके बारे में सोच कर ही बेचैन हूं, यह सुनकर दुष्ट, उनके चरनों में गिर पड़ा,